दोस्तो सर्वाइवल मूविज में हमें बहुत कुछ देखने और सीखने को मिलता है कि कैसे हम एक बड़ी मुसिबत से निकल सकते हैं अगर हमारे पास उससे लड़ने की हिम्मत और चजबा हो आज मैं आपके लिए लेकर आयाँ कुछ ऐसी लाजवाब सर्वाइवल थ्रिलर मूविज जो शायद आपने अभी तक नहीं देखे होगी या शायद आपसे ये मूवी मिस हो गई होगी तो चलिए देखते हैं कौनपोन सी सर्वाइवल थ्रिलर मूविज है आज की स्टोप फाइव लिस्ट में नमबर फाइव पर है टैन थाउजन डीसी वोई बेस्ट है सर्वाइवल और थ्रिलर पर मूवी को 2008 में रिलीज किया गया था मूवी की स्टोइ स्टार्ट होती है एक आधिवासी समुधाई से जिनको डीले नाम का एक हंटर लीड करता है और एक दिन कुछ दुश्मन इनके एक बंदे को किट्नैप करकर ले जाते हैं और फिर डीले अपने ग्रूप के साथ अपने समुधाई के साथ उसे बचाने निकल पड़ता है अब देखना है कि डीले अपने उस बंदे को बचा पाता है या नहीं यह दिखा जाएगा आप एक वुल्फ भी बिचड़ जाता है अपने गुरूप से और यह दोनों घायल होते हैं और जक्मी भी और इन दोनों को मदद की जरूरत होती है अब देखना है कि यह दोनों सरवाइब कर पाते हैं या नहीं यही दिखाय जाएगा आपको इस कंप्लीट मुई में यह मुई जिसके बारे में यह फैमिली अंजान होती है और वो एक के बाद एक इनका शिकार करना शुरू करता है अब देखना है कि यह फैमिली खुद को इस शिकारी से कैसे बचाएगी जो कि एक खतरनाक शिकारी है यह मुवी आपको डिजनी होस्टार पर मिल जाएगी वो भी मुवी बेस्ट एक्शन एडवंचर पर मुवी को 2011 में रिलीज किया गया था स्टोरी स्टार्ट होती है दो बंदों से जो कि सुवर का शिकार कर रहे होते हैं और अचानक से उन पर हमला हो जाता है दूसरे समुदाई के द्वारा और वे उन्हें बंदी बना लेते हैं उनक में रिलीज किया गया था मुवी की स्टोरी स्टार्ट होते हैं एक आदिवासी फैमली से जिनकी बस्ती पर हमला कर दिया जाता है आग लगा दिया जाता है और सब को बंदी बनाकर अपने समराज्य में ले जाते हैं ताकि इनकी बली चड़ा सके कुछ को यह निलाम कर देत हैं बेच देते हैं वहां सी और इन में से एक नोजवान वहां से बचकर निकल जाता है अब देखना है कि यह बचकर जिंदा वापस जा पाएगा अपने परिवार के पास या नहीं क्योंकि यह अपनी बीवी और अपने बच्चों को कहीं पर छुपा देता है जब बस्ती हमला होता है पागी complete story जानने के लिए आपको यह movie देखनी पड़ेगी यह एक शांदार movie है दोस्तों लेकिन अपसोस की बात ही है कि यह movie हिंदी में नहीं है इसको आपको English और Hindi सब्टाइटल में देखना होगा तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज की यह top 5 list आपको टले टाटा बाइबाइज जाएं दोस्तों अपना ख्यार लखना